हेलो बच्चों, let's read this question. It says when a ray of light strikes a plane mirror at an angle of 15 degree with the mirror. एक लाइट रे है, उसने प्लेन मिरर को स्ट्राइक किया 15 डिग्री पे, जैसा आप फिगर में देख रहे हो। आपसे पूछा है what will be the angle through which the ray gets deviated. ये जो लाइट रे है ये कितने एंगल से डेविएट हो गई। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, अगर ये मिरर ना होता तो लाइट रे को ऐसे सीधे चले जाना था, लेकिन मिरर की वजह से ये रिफ्लेक्ट होके एक दूसरी डायरेक्शन में चली गई यहाँ। तो आपसे पूछा है कितने एंगल से लाइट रे डेविएट हो गई। देखो ये नॉर्मल बना दिया हमने, तो गाइस ये नॉर्मल है, ये 15 डिग्री है, तो ये कितना हो जाएगा 75, 90 बनता है ना। एंगल ऑफ इंसिडेंस 75 है तो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी कितना बनेगा, 75 डिग्री बनेगा, ठीक है। अच्छा, अब कितने एंगल से लाइट रे डेविएट हुई, तो गाइस ये बेसिकली ये इनिशियल डायरेक्शन होती, लेकिन because of mirror light ray यहाँ चली गई, तो कहीं ऐसा तो नहीं कि इतने एंगल से लाइट रे डेविएट हो गई। अरे भाई यही तो होगा ना एंगल ऑफ डेविएशन, कितने एंगल से लाइट रे की पाथ चेंज हो गई, ये हो जाएगा एंगल ऑफ डेविएशन। इतने एंगल से लाइट रे डेविएट हो गई अपनी पाथ से, तो हमें ये चाहिए। तो गाइस अगर ये 75 है तो ये कितना हो जाएगा, 15 होगा ये भी, ठीक है। अब ये 15 है तो ये भी कितना हो जाएगा, 15 डिग्री होगा ना, वर्टिकली अपोजिट एंगल। तो आप देख रहे हो कितने एंगल से डेविएट हो गई, एंगल ऑफ डेविएशन कितना आ रहा है गाइस। देखो बेसिक मैथमेटिक्स लगाई है हमने ये, तो हमें यहाँ पे एंगल ऑफ डेविएशन कितना दिख रहा है, 15 प्लस 15, 15 डिग्री प्लस 15 डिग्री, कितना आ गया, 30 डिग्री से लाइट रे डेविएट हो गई। कितने एंगल से डेविएट हो गई, 30 डिग्री से लाइट रे डेविएट हो गई, राइट। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, ऑप्शन बी इज करेक्ट, ठीक है। देखो इसको ना जनरली भी आप ऐसे देख सकते हो, याद रखो, जैसे सपोज करो किसी मिरर पे, ये जनरल चीज़ बता देता हूँ, आपने एक लाइट रे को इंसिडेंट किया, एंगल ऑफ इंसिडेंस आई है और लाइट रे से रिफ्लेक्ट होके चली गई, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी आई होगा। तो आपसे पूछे कि एंगल ऑफ डेविएशन बताओ। अब ध्यान से सुनो मेरी बात, ये आई है तो ये कितना हो गया, 90 माइनस आई हो जाएगा, ये आई है तो ये भी कितना हो गया, 90 माइनस आई। अब ये 90 माइनस आई है तो ये भी 90 माइनस आई होगा ना, अब वर्टिकली अपोजिट। तो आप देख रहे हो, मैं आपसे पूछूं एंगल ऑफ डेविएशन कितना आता है in general, angle of deviation किसी भी लाइट रे को का अगर एंगल ऑफ इंसिडेंस आई है और आपसे पूछूं एंगल ऑफ डेविएशन, तो आप देख रहे हो 90 plus I, 90 minus I sorry, प्लस ये वाला, नीचे वाला 90 माइनस आई। भाई ये पूरा एंगल ही तो है, देखो मैं मार्क कर देता हूँ अलग से, ये जो पूरा एंगल बन रहा है ना, यही तो है एंगल ऑफ डेविएशन। जितने एंगल से लाइट रे डेविएट हो गई तो हमें यही तो चाहिए था। तो ये कितना आ जाएगा, 90 प्लस 90 180 माइनस टू आई। तो ये होता है लाइट रे कितने एंगल से डेविएट हो जाती है। तो प्लेन मिरर लाइट रे को इतने एंगल से डेविएट कर देता है, where I is the angle of incidence. Okay, तो ये जर्नल केस है, ये मैंने आपको एक जर्नल केस बता दिया, एग्जाम में ये भी पूछ सकते हैं। ओके, तो ऐसे करना चाहते हो ऐसे कर लो, है ना, ऐसे करना चाहते हो ऐसे कर लो, आपकी चॉइस है। Okay, so I hope you have understood it well. Good luck.